हेलो, नमस्ते, कैसे हो फ्रेंड्स? मैं हूँ सीमा, स्वागत करती हूँ अपने चैनल Seema's Creativity में। तो फ्रेंड्स, अभी बजे हैं शाम के छः और शाम के छः बजे हैं, आप लोग देख सकते हो। और मैं आपको एक बात बता दूँ, यहाँ पे ना मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो आज हमें बहुत ही इस तरह से देखिए कपड़े को कमरे पे किस तरह से फैलाना पड़ रहा है। पर क्या करें, यहाँ पे तीन दिन हो गया लगातार बारिश होते और तीन दिन से बारिश हो रही है तो उसकी वजह से कपड़े बिल्कुल भी नहीं सूख पा रहे हैं। तो हमने कमरे पे ही रस्सी बाँध के कपड़े डाल दिए हैं। तो देखिए मौसम का तो कोई कहा नहीं जा सकता कब तक खुले कब तक नहीं खुले, पर कपड़े तो सुखाना ज़रूरी है, नहीं तो बच्चे क्या पहनेंगे। तो इसलिए हमने ऐसे डाल दिया है। अभी हमने दूध को बॉयल करके रखा है अभी, और क्योंकि शाम का समय है, बच्चों के लिए दूध को बॉयल करना भी ज़रूरी होता है, तो दूध को बॉयल करके रख दिया है। और रूही अभी सो रही है, वो अभी सो चुक गई है पाँच बजे, तो अभी वो उठने वाली है। उसके बाद दस ग्यारह बजे रात तक ये जगेगी, खेलेगी। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैं ये स्वेटर बना रही थी, तो अब मैंने स्वेटर को ऐसे ही छोड़ दिया है क्योंकि अब मैं जाने बनाने जा रही हूँ थोड़ा सा खाना ना। तो देखिए क्या बनाती हूँ मैं खाने पे। तो देखिए अभी मेरा स्वेटर यहाँ तक बन चुका है, आप लोग देख सकते हो। अभी पूरे कंप्लीट नहीं हुआ है, जब कंप्लीट हो जाएगा तब मैं आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी। तो देखिए अभी मैंने यहीं तक बनाया है, टाइम नहीं मिल पाता है तो पूरा नहीं बना पाई हूँ, पर धीरे धीरे जब टाइम मिलता है थोड़ा ही तो मैं ज़रूर बनाती हूँ इसको। तो इसको वैसे ही बनाने छोड़ दी हूँ, अभी मैं इसको थोड़ी देर में रखूँगी और टाइम मिलेगा तो बनाऊँगी, नहीं तो आज फिर नहीं बनाऊँगी। और देखिए इधर इसके बाबू के पापा अच्छा नहीं खा रहे हैं ये। अब बाबू बाबू तो देखिए लेटा है यहाँ पे, इतने में बड़ा अच्छा लगता है, ज़मीन पर लेटा है, और जबकि इतनी सर्दी का मौसम है। नमस्ते।
तो फ्रेंड्स, अब रात का समय हो चुका है और हम लोगों को ज़्यादा भूख नहीं है और थोड़ा सा खाना रखा भी है, तो इसलिए हम सोच रहे हैं कुछ हल्का फुल्का बना लें, जिससे मतलब और भूख भी नहीं है और खाना रखा भी है थोड़ा। तो बस अब सैंडविच बनाने जा रही हूँ। तो उसके लिए देखिए मैंने प्याज को काट लिया है और हरी मिर्च को भी काट ली है। तो एक दो मीडियम साइज़ की हमने प्याज ली है, दो से तीन हरी मिर्च लिया है और एक बड़ा टमाटर लिया है हमने और टमाटर को भी कट कर लिया है। तो इनको आप लोगों से हो सके जितना बारीक कर लीजिए, पर यहाँ पे ये थोड़ा बड़ा बड़ा है क्योंकि ये मैंने नहीं काटा है, तो इसलिए ये थोड़ा बड़ा बड़ा है।
तो देखिए, इस सारी चीज़ों को हमने काट लिया है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। तो काली मिर्च पाउडर से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो काली मिर्च का पाउडर हमने डाल दिया है यहाँ पे और इसमें काला नमक डालेंगे थोड़ा सा। तो देखिए, हमने थोड़ा सा काला नमक डाल दिया है और उसके बाद हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा वाइट नमक भी डालेंगे। तो देखिए तो देखिए लाल मिर्च पाउडर भी हम डाल दिए हैं और थोड़ा सा वाइट नमक भी खाने वाला नमक डाल देंगे। तो सारी चीज़ों को डालने के बाद इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से। तो देखिए अब हम इसको चम्मच की सहायता से मिक्स कर देते हैं। और ये फ्रेंड्स डालने के बाद पानी छोड़ेगा थोड़ा, तो टेंशन मत लीजिएगा। आप पहले से इसको मिक्स करके मत रखिएगा, जब बनाने जा रहे हो तभी मिक्स करिएगा, नहीं तो पहले से मिक्स करके रखोगे तो दिक्कत हो जाएगी। तो देखिए अब हमने दो ब्रेड इस ये ब्रेड लिया है, तो ब्रेड में हमें इस तरह से इसमें बटर लगाना है। तो मेरे पास बटर नहीं था तो मैं ऐसे इसमें घी लगा रही हूँ। तो देखिए एक हाथ से मोबाइल पकड़ रखी हूँ, एक हाथ से तो लगाते नहीं बन रहा है। तो इस तरह से हमने इसको लगा दिया है। लगाने के बाद देखिए इसमें लग गया है। तो अब इसको हम पलट कर इस तरह से रखेंगे और दूसरे ब्रेड में भी घी लगा लेंगे। तो दूसरे ब्रेड भी में भी घी लगा लिया है। और हमें इस तरह से रखना है कि घी वाले हिस्सा मतलब बाहर को रखने हैं दोनों तरफ और अंदर की तरफ नहीं करना। और इस तरह से गैस को ऑन कर दिया है और इसको थोड़ा सा हम सेक लेंगे दोनों तरफ से पहले। तो देखिए हम इतने मतलब इस तरह से हम इतना सेक लिए हैं पहले। इससे क्या है कि अब आपकी सैंडविच एकदम नरम नहीं बनेगी और टूटेगी नहीं। अब इस तरह से हम इसमें ये सारा मतलब प्याज, टमाटर और हरी मिर्च जो तैयार किए थे ये सारा इसमें डाल कर डाल देंगे और इस तरह से अच्छे से हम इसमें मतलब डालकर और अच्छे से डालेंगे ताकि बाहर ना निकले। और इसको देखिए इस तरह से हमें बिल्कुल अच्छे से करना है। ये थोड़ा बड़ा है ना तो इसलिए मुझे दिक्कत हो रही है थोड़ा। मैंने डाल दिया। अब उसके बाद दूसरा ब्रेड भी हमने ऊपर से रख दिया है। अब इस तरह से जिया चाहे तो आप हाथ की सहायता से इस तरह से दबाकर थोड़ा रख सकते हैं, नहीं तो ऐसा कीजिएगा कि एक कटोरी में पानी ले लीजिए और उसको बाद उसके पानी को उसके ऊपर ढक मतलब रख दीजिए, तो वो उसका दबाव रहेगा तो वो सही रहेगा। तो देखिए मैंने कटोरी में पानी ले लिया और इसको रख दिया इस प्रकार से।
और एक तरफ़ हमें एक मिनट से भी कम ही पकाना है। तो देखिए इस तरह से हम दबा रखे हैं और अब इसको हटा दिए हैं और पलट दिए हैं। और ये हम लोहे के तवे पे बना रहे हैं तो थोड़ी दिक्कत होगी। अगर नॉन स्टिक में बनाते तो उसमें बहुत ही अच्छे से बन जाता। देखिए दूसरे तरफ़ से हमने पलट दिया था, उसके बाद भी इस तरफ़ से भी अच्छे से हम सेक ले रहे हैं। तो देखिए हमारा दोनों तरफ़ से अच्छे से सेक चुका है। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं और इसी तरह से सारे बनाकर तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसानी से और झटपट ये सैंडविच बन जाते हैं। फ्रेंड्स, खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। चाय के साथ, चटनी के साथ आप खाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो इसी तरह से मैं सारे बनाकर तैयार कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने चाय भी बनाई है और हमारे ये सैंडविच बनकर तैयार हैं, बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी। तो फ्रेंड्स, आइए आप भी खाइए। और यदि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिल सके। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.